भारत माता की भारत माता की नमस्ते भी अब अपना नमस्ते भी मल्टीनेशनल हो गया है लोकल से ग्रोबल हो गया और यह सब आपने किया है अपने दिल में भारत को बसा कर रखने वाले हर भारतिय ने यह किया है साथियो यहां आप इतनी दूर दूर से आये हैं कुछ पुराने चेहरे हैं कुछ नए चेहरे हैं आपका यह प्यार यह मेरा बहुत बड़ा सोभाग्य है मुझे वो दिन याद आते हैं जब मैं पी एम भी नहीं था सी एम भी नहीं था नेता भी नहीं था उस समय एक जिग्यासू के तौर पर यहां आप सब के बीच आया करता था इस धर्ती को देखना इसे समझना मन में कितने ही सवाल लेकर गयाता था जब मैं किसी पत पर नहीं था उस से पहले भी मैं अमेरिका के करीब करीब 29 स्टेट्स में दोरा कर चुका था उसके बाद जब मैं सी एम बना तो टेक्नोलोजी के माध्रम से आपके साथ जुड़ने का सिलसिला जारी रहा पी-म रहते हुए मैंने आपसे अपार्स ने पाया है अपन तो पाया है दो हजार चौदा में मेडिसन स्क्वार दो हजार पनरा में सौन होसे दो हजार उन्नी में हुस्टन दो हजार तेज़ में वसिंग्टन और अब दो हजार चौविस में नियोर्क और आप लोग हर बार पिछला रेकोर्ड तोड़ देते हैं साथियों मैं हमेशा से आपके सामर्थ को भारतिय डायस्पुरा के सामर्थ को समझता रहा हूं जब मेरे पास कोई सरकारी पद नहीं था तब भी समझता था और आज भी समझता हूं आप सब मेरे लिए हमेशा से भारत के सबसे मजबूत ब्रेंड एम्बेसेडर रहे हैं और इसलिए मैं आप सब को राश्ट दूत कहता हूं आपने अमेरिका को भारत से और भारत को अमेरिका से कनेक किया है आपका स्कील आपका टैलेंट आपका कमिट्मेंट इसका कोई मुकाबला नहीं है आप साथ समंदर पार भले आए गए हैं लेकिन कोई समंदर इतना गहरा नहीं जो दिल की गहराईयों में बसे हिंदुस्तान को आप से दूर कर सके मा भारती ने जो हमें सिखाया है वो हम कभी भी भूल नहीं सकते हम जहां भी जाते हैं सब को परिवार मानकर उनसे घुल मिल जाते हैं डाइवर्सिटी को समझना डाइवर्सिटी को जीना उसे अपने जीवन में उतारना यह हमारे समस्कारों में हैं हमारी रगों में हैं हम उस देश के बासी है जहां सेंक्रों भाषाएं हैं सेंक्रों बोलिया हैं दुनिया के सारे मत है पंथ है फिर भी हम एक बनकर नेक बनकर आगे बढ़ रहे हैं यहां इस हॉल में ही देखिये कोई तमिल बोलता है कोई ते लुगू कोई मलयालम तो कोई कंड़ा कोई पंजाबी तो कोई मराधी और तो कोई गुजराती भाशा अनेक है लेकिन भाव एक है और वो भाव है भारत माता की वो भाव है भारती अता दुनिया के साथ जुड़ने के लिए यह हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है सबसे बड़ी ताकत है यही बैल्यूज हमें सहज रुप से ही विश्व बंधु बनाती है हमारे यहां कहा जाता है तेन तक तेन भुन्जि था यानि जो त्याग करते हैं बेही भोग पाते हैं हम दूसरों का भना करके त्याग करके सुख पाते हैं और हम किसी भी देश में रहे यह भावना नहीं बदलती है हम दिस सोसाइटी में रहते हैं वहां जादा से जादा योगदान करते हैं यहां अमेरिका में आपने डॉक्टर्स के रूप में रिसर्चर्स के रूप में टेक्ट प्रफेशनल्स के रूप में साइन्टीस के रूप में या दूसरे प्रफेशन्स में जो पर्चम लहराया हुआ है वो इसी का प्रतीक है अभी कुछ समय पहले ही तो यहां टी ट्वेंटी क्रिकेट वर्लकप हुआ था और USA की टीम क्या गजब खेली और उस टीम में यहां रह रहे है भारतियों का जो योगदान था वो भी दुनिया ने देखा है साथियों दुनिया के लिए AI का मतलब है आर्टिफिशल इंटेलिजेंस लेकिन मैं मानता हूँ की ए आई का मतलब है अमेरिकान इंडियान अमेरिका इंडिया यह स्पिरीट है और वही तो नई दुनिया का ए आई पावर है यही AI स्पिरीट भारत अमेरिका रिस्तों को नई उंचाई दे रहा है मैं आप सभी को इंडियन डाइसपरा को सेलुट करता हूँ I salute you all साथियों मैं दुनिया में जहां भी जाता हूँ हर लीडर के मुँ से भारतिय डाइसपरा की तारी भी सुनता हूँ कल ही प्रेजिदेंट बाइडन मुझे डेलावेर में अपने घर ले गए थे उनकी आत्मियता उनकी घर मजोशी मेरे लिए दिल छेव लेने वाला मोमेंट रहा यह सम्मान एक सो चालीस करोड भारतियों का है यह सम्मान आपका है आपके पुर्शार्थ का है यह सम्मान यहां रहने वाले लाखों भारतियों का है मैं प्रेसिडेंट बाइडन का आभार करूँगा और साथ ही आपका भी आभार वेक्त करूँगा साथियों 2024 का यह साल पूरी दुनिया के लिए बहुत एहम है एक तरफ दुनिया के कई देशों के बीच संगर्श है तनाव है तो दूसरी तरफ कई देशों में डेमोक्रेसी का जश्न चल रहा है भारत और अमेरिका डेमोक्रेसी के जश्न में भी एक साथ है जहां अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं और भारत में चुनाव हो चुके हैं भारत में हुए ये इलेक्षन यूमन हिस्ट्री के अब तक के सबसे बड़े चुनाव थे आप कल्पना कर सकते हैं अमेरिका की कूल आबादी से भी करीब दो गुने वोटर्स इतना ही नहीं पूरे यूरोप की कूल आबादी से ज़्यादा वोटर्स इतने सारे लोगों ने भारत में अपना वोट डाले जब हम भारत की डेमोक्रेशी का उसका स्केल देखते हैं तो और भी गर्व होता है तीन महिने का पोलिंग प्रोसेस पंदरा मिलियन यानि डेड़ करोर लोगों का पोलिंग स्टाफ एक मिलियन यानि दस लाग से ज़्यादा पोलिंग स्टेशन दाई हजार से ज़्यादा पॉलिटिकल पार्टीज आठ हजार से ज़्यादा केंडिडेट्स अलग अलग भासाओं के हजारों न्यूज पेपर्स सेंकडो रेडियो स्टेशन सेंकडो टीवी न्यूज चैनल करोडो सोशल मीडिया एकाउंट्स लाखों सोशल मीडिया चैनल्स ये सब भारत की डेमोक्राशी को वाइबरनेट बनाते हैं ये फ्रीडम अप एक्सप्रेशन के विस्तार का दोर है इस लेवल की स्ट्रिटनी से होकर हमारे देश की चुनावी प्रक्रिया गुजरती है और साथ्यों इस लंबी चुनावी प्रक्रिया से गुजर कर इस बार भारत में कुछ अभूत्पुर्व हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है अब की बार अब की बार अब की बार साथ्यों तीसरी बार हमारी सरकार की वापसी हुई है और ऐसा पिछले साट सालों में भारत में नहीं हुआ था भारत की जन्ता ने ये जोया नया मेंडेट दिया है उसके माइने बहुत है और बहुत बड़े भी है ये तीसरे टम में हमें बहुत बड़े लक्स साधने हैं हमें तीन गुना ताकत और तीन गुना गती के साथ आगे बढ़ना है प्रधार मंत्री मोदी का इस वक्त यहां संबोधन चल रहा है भारती ये समुदाय में काफी ज़्यादा उत्साह देखने को मिल रहा है और मैं पुष्प को डिफाइन करता हूँ P for Progressive भारत U for Unstoppable भारत S for Spiritual भारत S for Humanity First को समर्पित भारत P for Prosperous भारत यानि पुष्प पुष्प की पांच पंग्खुडियों को मिला कर ही विक्सित भारत बनाएंगे साथ्यों साथ्यों मैं भारत का पहला प्रधान मंत्री हु जिसका जन्म आजादी के बाद हुआ आजादी के अंदोलन में करोडो भारतियों ने स्वराज के लिए जीवन खपा दिया था उन्होंने अपना हीत नहीं देखा अपने कमफर्ट जो उनकी चिंता नहीं की वो तो बस देश की आजादी के लिए सब कुछ भूल कर अंग्रेजों से लड़ने चल पड़े थे उस सफर में किसी को फांसी का फंदा मिला किसी के सरीर को गोलियों से भून दिया गया को यांतनाय सहते हुए जेल में ही गुजर गया कहियों की जमानी जिन्दगी जेल में कब गई साथियों हम देश के लिए मर नहीं पाए लेकिन हम देश के लिए जरूर जी सकते हैं मनना हमारे नसीब नहीं था जीना हमारे नसीब है पहले दिन से मेरा मन और मेरा मिशन एक दम क्लियर रहा है मैं स्वराज के लिए जीवन नहीं दे पाया लेकिन मैंने तै किया सुराज और समर्द्य भारत के लिए जीवन समर्पित करूँगा मेरे जीवन का एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा रहा जिसमें मैं सालों साल तक पूरे देश में घुमता रहा भटकता रहा जहां खाना मिला वहां खा लिया जहां सोने को मिला वहां सो लिया समंदर के किनारे से लेकर पहड़ों तक रेगिस्तान से लेकर बर्फिली चोटियों तक मैं हर खेत्र के लोगों से मिला उनको जाना समझा मैंने अपने देश के जीवन अपने देश के संस्त्रती अपने देश की चुनोतियों का फर्स्ट हैंड एक्स्पिरियंस लिया वो भी एक वक्त था जब मैंने अपनी देशा कुछ और पाई की थी लिके नियती ने मुझे राजनीती में पहुँचा दिया कभी नहीं सोचा था कि एक दिन चिप मिनिस्टर बनूँगा और बना तो गुजरात का लॉंगे सर्विंग चिप मिनिस्टर बन गया तेरा साल तक गुजरात का चिप मिनिस्टर रहा इसके बाद लोगों ने प्रमोशन देकर मुझे प्राइमिस्टर बना दिया लेकिन दसकों तक देश के कौने में कौने में जाकर मैंने जो सीखा है उसी ने चाहे राज्य हो या कैंदर मेरे सेवा के मोडल को मेरे गवर्नेंस के मोडल को इतना सफल बनाया है पिछले दस सान में इस गवर्नेंस मोडल की सफलत आपने देखी है पूरी दुनिया ने देखी है और अब देश के लोगों ने बहुत बड़े भरोसे के साथ मुझे ये तीसरा टम स्वंपा है ये थर टम मैं मैं तीन गुना जादा दाइत्व बोथ के साथ आगे बढ़ रहा हूँ साथियों आज भारत दुनिया के सबसे युवा देशों में से एक है भारत एनर्जी से भरा हुआ है सप्रों से भरा हुआ है रोज नए किर्टेमान हर रोज नए खबर आज ही एक और बहुत अच्छी खबर मिली है चेस ओलिम्पियाड में मैंस और मिमेंस दोनों में भारत को गोल्ड मिला है लेकिन एक और बात बताओ जब जाजा पालिया बजाने पड़ेगी ये लगभग सो साल के इत्याज में पहली बार हुआ है पूरे देश को हर हिंदुस्तानी को हमारे चेस प्लेयर्स पर बहुत गर्व है एक और AI है जो भारत को ड्राइव कर रही है और वो कौन सा और है वो है ए फ़र एस्परेशनल आई फर इंडिया एस्परेशनल इंडिया इन नया फोर्थ है नई उर्जा है आज करोडो भारतियों की एस्परेशन भारत की ग्रोथ को ड्राइव कर रही है हर एस्परेशन नए एचिवमेंट को जन्म देती है और हर एचिवमेंट नए एस्परेशन के लिए खाद पानी बन रही है एक दसक में भारत दस्वे नंबर से दस्वे नंबर से पांच्वे नंबर की एकोनोमी बन गया अब हर भारतिये चाहता है कि भारत जल्दी से थर्ड लार्जेस्ट एकोनोमी बने आज देश के एक बहुत बड़े वर्के की बेसिक नीट्स पूरी हो रही है पिछले दस साल में करोरों लोगों को क्लीन कुकिंग गैस की सुविधा मिली है उनके घर तक पाइप से साब पानी पहुंचने लगा है उनके घर में बिली कनेक्शन पहुंचा है उनके लिए करोडों टॉइलेट्स बने हैं ऐसे करोडों लोग अब क्वालिटी लाइप चाहते हैं आत्यों अब भारत के लोगों को सिरफ रोड नहीं उन्हें शांदार एक्स्प्रेस वे चाहिए अब भारत के लोगों को सिरफ रेल कनेक्टिविटी नहीं उन्हें हाइश्पीड ट्रेन चाहिए हर भारत के बारत के हर शहर के अपेच्शा है उसके यहां मेट्रों चले भारत के हर शहर के अपेच्शा है उसका अपना एरपोर्ट हो देश का हर नागरिक हर गाउं शाहर चाहता है के उसके हां दुनिया की बेश्ट्ष विधाएं हो और इसका नतीज़ा हम देख रहे हैं 2014 में भारत के सिर्फ पाँच शहरों में मेट्रों थी आज 23 शहरों में मेट्रों है आज दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मेट्रों नेट्वर्क भारत में है और इसका हर दिन विस्तार हो रहा है साथियों 2014 में भारत के सिर्फ 70 शहरों में 70 शहरों में एरपोर्ट्स थे आज 140 से जान्दा शहरों में एरपोर्ट्स है 2014 में 100 से भी कम ग्राम पंचायतों में ब्रॉडबेंड कनेक्टिविटी थी 100 से भी कम आज 2 लाग से भी जादा पंचायतों में ब्रॉडबेंड कनेक्टिविटी है 2014 में भारत में 140 मिलियन यानि 14 करोड के आसपास LPG कंजुमर थे आज भारत में 310 मिलियन यानि 31 करोड से जादा LPG कंजुमर है जिस काम में पहले सालों लग जाते थे वो काम अब महिनों में खत्म हो रहा है आज भारत के लोगों में एक आत्म विस्वास है एक संकल्प है मंजिल तक पहुंचने का इरादा है भारत में डेवलप्मेंट एक पीपंस मूवमेंट बन रहा है और हर भारतिय विकास के इस मूवमेंट में बराबर का पार्टनर बन गया है उसे भरोजा है भारत की सफलता पर भारत की उपलब्दियों पर साथियों भारत आज लेंड अफ अपर्टुनिटीज है अउसरों की दर्ती है अब भारत आउसरों का इंतजार नहीं करता अब भारत आउसरों का निर्मान करता है भारत ने हर सेक्टर में अपर्टुनिटीज का एक नया लॉंचिंग पैड तयार किया है आप देखिए सिर्फ एक दसक में ही और ये बात आप सब को गर्व देगी सिर्फ एक दसक में ही पंदरा पचीस करोड लोग एक दसक में ही पचीस करोड लोग गरीबी से बाहर निकले हैं ये कैसे हुआ ये इसलिए हुआ हमने पुरानी सोच बदली एप्रोच बदली हमने गरीब को एमपावर करने पर फोकस किया पचास करोड यानि 500 मिलियन से ज़्यादा लोगों को बैंकिंग सिस्टिम से जोड़ा पचपं करोड यानि 550 मिलियन से ज़्यादा लोगों को पांच लाख रुपिय तक का फ्री मेडिकल ट्रिट्मेंट देना चार करोड यानि 40 मिलियन से ज़्यादा फैमिलिस को पक्के घर देना कोलेटरल फ्री लोन्स का सिस्टेम बनाकर करोडों लोगों को इस अप क्रेडिक क्रेडिक से जोड़ना ऐसे अने को काम हुए तब इतने लोगों ने खुद ने गरीबी को हराया और वो गरीबी से निकल करके आज यही नियो मिल्ल क्लास भारत के डवलप्मेंट को तेज गती दे रहा है सात्यों हमने विमेन वेलफर के साथ ही विमेन लेट डवलप्मेंट पर फोकस किया सरकार ने जो करोडो घर बनवाए उनकी रजिस्ट्री महिलाओं के नाम हुई है जो करोडो बैंक खाते खुले उसमें आधे से ज़्यादा खाते महिलाओं के खाते खुले दस सान में भारत की दस करोड महिलाए माइक्रो एंट्रप्रिनर्शिप स्कीम से जुड़ी है मैं आपको एक और एक्जामपल देता हूँ हम भारत में एग्रिकल्चर को टेकनोलोजी के साथ जोडने में अनेक प्रियास कर रहे है उसमें आज खेती में किसानी में भरपुर मात्रा में ड्रोन का उप्योब आज भारत में नजर आता है शायद ड्रोन आपके लिए नई बात नहीं है तेकि नई बात ये है इसकी जिम्मेदारी कौन सवालता है पता है ये रूरल विमें के पास है हम हजारों महिलाओं को ड्रोन पाइलर्स बना रहे हैं एगरिकल्टर में टेक्नलोजी का ये बहुत बड़ा रिवलुशन गाउं की महिलाएं लेकर आ रही है साथियों जो एरिया पहले निगलेक्टेर से वो आज देश की प्रायोरिटी है आज भारत जितना कनेक्टेड है उतना पहले कभी नहीं रहा आप हैरान होंगे आज भारत का 5G मार्केट बताओं बुरा नहीं लगेगा ना आज भारत का 5G मार्केट अमेरिका से भी बड़ा हो चुका है और ये दो साल के भीतर भीतर हुआ है अब तो भारत मेड इन कि अधिया सीश जी पर काम कर रहा है ये कैसे हुआ ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने इस सेक्टर को आगे बढ़ाने के लिए पालिशीस बनाई हमने मेड इन इंडिया टेकलर पर काम किया हमने सस्टे डेटा पर मोबाइल फोन मैनुफेक्टिरिंग पर फोकस किया आज दुनिया का करीब करीब हर बड़ा मोबाइल ब्रांड मेड इन इंडिया है आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैनुफेक्टिरर है एक जमाना था मेरे आने से पहले जब हम मोबाइल इंपोर्टर है थे आज हम मोबाइल एक्स्पोर्टर बन गए है साथियों अब भारत पीछे नहीं चलता अब भारत नई व्यवस्ताएं बनाता है अब भारत ने तृत्व करता है भारत ने डिजिटल पब्लिक इंफ्रस्टर्टर्टर डिपी आई का नया कंसेब दुनिया को दिया है डिपी आई ने इक्वेलिटी को प्रमोट किया है ये करप्शन को कम करने का भी बहुत बड़ा माध्यम बन गया है भारत का यूपी आई आज पुरी दुनिया को आकरशित कर रहा है आपकी जेब में वॉलेट है लेकिन भारत में लोगों की जेब के साथ ही फौन में वॉलेट है इवॉलेट है अनेख भारती है अब अपने डॉक्यमेंट्स फिजिकल फोल्डर्स में नहीं रखते हैं उनके पाद डीजी लोकर है वो एरपोर्ट में जाते हैं तो डीजी यात्रा से सीमलेस ट्राविल करते हैं ये डीजीटल पब्लिक इंफ्रासक्चर, जॉब्स, इनोवेशन और इससे जुड़ी हर टेक्नोलोजी का लॉंचिंग पैड बन गया है शाथियों भारत भारत अब रुकने वाला नहीं है भारत अब थमने वाला नहीं है भारत चाहता है दुनिया में जादा से जादा डिवाइस मेड इन इंडिया चीप पर चले हमने सेमी कंड़क्टर सेक्टर को भारत की तेज ग्रोथ का आधार बनाया है पिछले साल जून में भारत ने सेमी कंड़क्टर सेक्टर के लिए इंसेंटिव गोशित किये थे इसके कुछी महिनों बाद माइक्रोन की पहली सेमी कंड़क्टर यूनीट का सिला न्याद भी हो गया अब तक भारत में ऐसी पाँच यूनीट्स स्विकृत हो चुकी है वो दिन दुर नहीं जब आप मेड इन इंडिया चीप यहां अमेरिका में भी देखेंगे यह छोटी सी चीप विक्सित भारत की उड़ान को नई उंचाई पर ले जाएगी और यह मोदी की गारंटी है सात्यों आज भारत में रिफॉर्म्स के लिए जो कन्विक्शन् जो commitment है वो अभूत पुर्वा है हमारा Green Energy Transition Program इसका बहुत बड़ा उदार्ण है दुनिया की 17% population होने के बावजूद ग्लोबल कार्बन एमिशन में भारत की हिस्सेदारी सिरफ चार परसेंट है दुनिया को बरबाद करने में हमारा कोई रोल नहीं है पूरी दुनिया की तुलना में एक तरह से एक पहसकते ना के बरावर है हम भी सिर्फ कार्बन फ्यूइल जला कर अपनी ग्रोथ को सपोर्ट कर सकते ही थे लेकिन हमने ग्रीन ट्रांजिशन का रास्ता चुना प्रकृती प्रेम के हमारे संस्कारों ने हमें गाइड किया इसलिए हम सोलर, बीन, हाइड्रो, ग्रीन हाइड्रोजन और नुकलियर एनरजी पर इन्वेस्मेंट कर रहे हैं आप देखिए भारत जी ट्वेंटी का ऐसा देश है जिसने पेरिस्ट क्लाइमेट गोल्स को सबसे पहले पुरा कर दिया 2014 के बाद से भारत ने अपनी सोलर, एनरजी, इंस्ट्रॉल, कैपिसिटी को 30 गुना से जादा बढ़ाया है हम देश के हर घर को सोलर पावर होम बनाने में जूटे हैं इसके लिए रूप टॉप सोलर का बहुत बढ़ा मिशन हमने शुरू किया है आज हमारे रेल्वे स्टेशन और एरपोर्ट सोलराइज हो रहे हैं भारत गरों से लेकर सड़कों तक एनरजी, एफिशन, लाइटिंग के रास्ते पर चल पड़ा है इन सारे प्रयासों से भारत में बहुत बड़ी संख्या में ग्रीन जॉप पैदा हो रहे हैं सात्यों 21 संदी का महारत एजुकेशन, स्कील, रिसर्च और इनोवेशन के दम पर आगे बढ़ रहा है आप सभी नालंदा उनिवर्सिटी के नाम से परिचीत है कुछ समय पहले ही भारत की प्राचीन नालंदा उनिवर्सिटी नए अवतार में सामने आई है आज सिर्फ उनिवर्सिटी कोई नहीं बलकि नालंदा स्पिरिट को भी रिवाइब कर रहा है पूरी दुनिया के स्टुडेंट्स भारत आकर पड़ें हम इस तरह का आधुनिक सिस्टिम बना रहे है बीते दस साल में भारत में ये भी जरह आप लोगों को याद रखने जैसी बात बताता हूं मैं बीते दस साल में भारत में हर सप्ता एक युनिवर्सिटी बनी है हर दिन दो नए कॉलेज बने हैं हर दिन एक नई आई टी आई की स्थापना हुई है दस साल में ट्रीपल आई टी की संख्या नव से बढ़कर पचीस हो चुकी है आई एम्स की संख्या तेरा से बढ़कर इकीस हो चुकी है एम्स की संख्या तीन गुना बढ़कर बाईस हो चुकी है दस साल में मेडिकल कोलेजों की संग्यावी लगबाग दोगुनी हो चुकी है टॉप ग्लोबल उनिवर्सिटी पी आई भारत आ रहा है भारत का नाम है अभी तक दुनिया ने भारत के डिजाइनर्स का दम देखा अब दुनिया डिजाइन इन इंडिया का जलवाद देखेंगे साथियों आज हमारी साजेदारी पूरी दुनिया के साथ बढ़ रही है पहले भारत सबसे समान दूरी की निती पर चलता था इक्वल डिस्टन्स अब भारत सबसे समान नज्दिती की निती पर चल रहा है हम ग्लोबल साउथ की भी बुलंद आवाज बन रहे हैं आपने देखा होगा भारत की पहल पर जी ट्वेंटी समीट में आफ्रिकान यूनियन को सथाई सदस्यता मिली आज जब भारत ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर कुछ कहता है तो दुनिया सुनती है कुछ समय पहले जब मैंने कहा तो उसकी गंभीरता सब ने समझी साथियों आज दुनिया में कहीं भी संकट आएं भारत फर्स्ट रिस्पॉंडर के रुप में सामने आता कोरोना के समय में हमने एक सो पचास से ज़्यादा देशों को वेक्सिन और दवाईयां भेजी कहीं भूकम पाएं कहीं साइक्लोन आएं कहीं ग्रह युद्ध हो हम मदद के लिए सबसे पहले पहुंचते हैं यही हमारे पुर्खों की सीख है यही हमारे समस्कार है साथियों आज का भारत दुनिया में एक नए केटलिक एजन्ट की रूपतर उभर रहा है और इसका प्रभाव हर सेक्टर में दिखेगा ग्लोबल ग्रोथ के प्रोसेस को तेज करने के लिए भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल प्रोसेस को तेज करने के लिए भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल क्राइमेट एक्षिन को स्पीड और स्पीड अप करने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल स्पील गैप को दूर करने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल इनोवेशन को नई दिशा देने में भारत का रोल अहम होगा ग्लोबल सप्राइज चेंड में स्टेबिलिटी के लिए भारत का भूमी का अहम होगा साथियों भारत के लिए शक्ति और सामर्थ का अर्थ है भारत के लिए शक्ति और सामर्थ का अर्थ है ग्यानायर दानायर चेर रख्षनाया याने नौलेज इत पर शेरीं वेल्ज इत पर करीं पावर इत पर प्रोटेक्टिंग इसलिए भारत की प्राथिक्ता दुनिया में अपना दबाव बढ़ाने की नहीं अपना प्रभाव बढ़ाने की है हम आप की तरह जलाने वाले नहीं हम सूरत के कीरन की तरह रोशनी देने वाली लोग है हम विश्व पर अपना दबदबाद नहीं चाहते हैं हम विश्व की समृद्धि में अपना सही योग बढ़ाना चाहते हैं योग को बढ़ावा देना हो सुपर फूड मिलेट्स को बढ़ावा देना हो मिशन लाइफ यानि लाइफ टाइल फर एंड़ार्मेंट का वीजन हो भारत जीडीपी सेंट्रीक ग्रोथ के साथ ही हुमन सेंट्रीक ग्रोथ को भी प्राफिक्ता दे रहा है मेरा आप से भी आग रहे है यहां मिशन लाइफ को जादा से जादा प्रमोट करिए हम अपनी लाइफ टाइल में थोड़े से बढ़ाव करके भी परियावरण की बहुत मदद कर सकते हैं शायद आपने सुना होगा और हो सकता है आप मैंसे कुछ लोगोंने इनिसेटिव लिया भी हो आज कल भारत में एक पैड मा के नाम अपनी मा को याद करते हुए एक पैड लगाना मा जिन्दा है तो साथ ले जाना मा नहीं है तो तस्वीर ले जाना एक पैड मा के नाम लगाने का अभियान अद्देश के हर कोने कोने में चल रहा है और मैं चाहूंगा आप सभी यहाँ भी ऐसा अभियान चलाएं यह हमारी जन्मदाता मा और धर्ती मा दोनों का यश्च बढ़ाएंगा साथियों आज का भारत बड़े सपने देखता है बड़े सपनों का पीछा करता है अभी कुछ दिन पहले ही पेरिस ओलिम्पिक खत्म हुए है अगले ओलिम्पिक्स का होस युएसे है जल्द ही आप भारत में भी ओलिम्पिक्स के साक्षी बनेंगे हम 2036 के अलिम्पिक्स की मैजमानी के लिए हर संभव प्रयास कर रहे है स्पोर्ट हो बिजनेश हो या फिर एन्वार्मेंट एंटर्टेंडमेंट आज भारत बहुत बड़े आकर्षन का केंद्र है आज IPL जैसी भारत की लिग्स दुनिया की टॉप लिग्स में से एक है भारत की फिल्में ग्लोबली धुम मचा रही है भारत आज ग्लोबल टुरिजम पे भी पर्चम लहरा रहा है दुनिया के अलग अलग देशों में भारत के त्योहार मनाने की होड है मैं देख रहा हूँ इन दिनों हर शहर में लोग नवरात्री का गर्मा सीख रहे है ये भारत के प्रति उनका प्यार है साथियों आज हर देश भारत को जादा से जादा समझना चाहता जानना चाहता आपको एक और बात जानकर खुशी हो होगी कल ही अमेरिका ने हमारे करीब तीन सो पुराने जो सिलालेग और मुर्तियां थी जो कभी हिंदुस्तान से कोई चोरी कर गया होगा कोई पंद्रासो साल पुरानी कोई दोहजार साल पुरानी तीन सो सिला लेख और मूर्तिया भारत को लोटाई है अभी तक अमेरिका ऐसी लगबग पांसो दरोहरें भारत को लोटा चुका ये कोई छोटी सी चीज लोटाने का विशे नहीं है ये हमारी हजारों वर्षों की विरासत का सम्मान है ये भारत का सम्मान है और ये आपका भी सम्मान है मैं अमेरिका की सरकार का इसके लिए बहुत आभारी हूँ साथियों भारत और अमेरिका की पांटनर्शिप लगातार मजबूत हो रही है हमारी पांटनर्शिप ग्लोबल गुड के लिए हैं हम हर छेत्र में सैयोग बढ़ा रहे हैं और इसमें आपकी सहुलियत का भी द्यान है मैंने पिछले साल ये गोशना की थी कि सियेटल में हमारी सरकार का नया कॉंसलेट खोलेगी अब ये कॉंसलेट शुरू हो चुका है मैंने दो और कॉंसलेट खोलने के लिए आपके सुजाओं मांगे थे मुझे आपको ये बताते हुए खुशी है कि आपके सुजाओं के बाद भारत ने बोस्टन और लोस एंजलेस में दो नए कॉंसलेट खोलने का मिर्ड़े लिया है मुझे युनिवर्सिटी अफ हुस्टन में थिरु वल्लु वर्ड चैर अप तमिल स्टडिज को एनाउस करने की भी खुशी है इससे महान तमिल स्ट थिरु वल्लु वर्ड का दर्शन दुनिया तक पहुताने में और मदद मिलेगी खात्यों आपका ये आयोजन वाकई शांदार रहा है यहां जो कल्टरल प्रोग्रम हुआ वो अद्बूत था मुझे ये भी बताया गया है कि इस इवेंट के लिए हजारों लोग और भी आना चाहते थे लेकिन वेन्यू छोटा पड़ गया जिन साथियों से मैं यहां मिल नहीं पाया उनसे मैं च्छमा चाहता हूँ उन सभी से अगली बार मुलाकात होगी किसी और दिन किसी और वेन्यू पर लेकिन मैं जानता हूँ पुच्छा ऐसा ही होगा जोश ऐसा ही होगा आप ऐसे ही स्वस्त रहें सम्रुद्ज रहें भारत अमेरिका दोस्ती को ऐसे ही मजबूत करते रहें इसी कामरा के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ भोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद भारत माता की बहुत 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 भारत माता की बहुत है